आइए एक नए महीने का आगाज करते हैं। आज है 1 सितंबर और 1 सितंबर 2020 के हरियाणा करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं। आइए स्टार्ट करते हैं हमारे करंट अफेयर्स को। अगर आपने पूरे अगस्त महीने के करंट अफेयर देखने हैं तो इसके अलावा एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने बनाया है लाइव आके, दो ढाई घंटे का वीडियो है, बहुत सारे बच्चों ने इसे ऑलरेडी देख लिया होगा, नहीं देखा तो आप लोग उसे जरूर देखिएगा। मेरा ये यकीन है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आएगा वो वीडियो। अगर आपको इन सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे Telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। स्टार आईक्यू क्विज के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, आप इसे भी ज्वाइन कीजिएगा। एक मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों के लिए, मैं आपको इस वीडियो के अंदर हल्का सा हिंट दे रहा हूं कि दिन में सही 11 बजे आज आपको ट्वीट करना है speak up for SSC railway student, ये ट्वीट करना है ट्विटर पे जाके। इसके लिए एक मैंने अलग से वीडियो बनाया है, मैं यहाँ पे कुछ ज्यादा बोल नहीं सकता क्योंकि ये एक एजुकेशनल वीडियो है, तो यहाँ पे मैं किसी के खिलाफ ज्यादा नहीं बोल सकता, लेकिन एक अलग से मैंने अपने दिल की बात, अपने दिमाग की बात जो है अच्छे से कही है, समझाई है आप लोगों को, तो उसके लिए एक अलग से वीडियो है, आप उसे जरूर देखिएगा और समझिएगा आप लोग उस वीडियो को। बस आपको इतना कह रहा हूं यहाँ पे कि प्लीज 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 प्यारे बच्चों, ये आपके लिए ही है। आप दिन में सही 11 बजे speak up for SSC railway student का एक जो ये हैशटैग करके ट्वीट कर दीजिएगा। ये मेरा आप लोगों से हाथ जोड़ के निवेदन है, आप मेरी बात मान लीजिएगा इतनी तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा जो आज का करंट अफेयर का सेशन है। उससे पहले जो मैंने आपसे कल सवाल पूछा था उसका सही जवाब क्या होगा, कपाल मोचन मेला का आयोजन किस अवसर पे किया जाता है? तो कपाल मोचन मेले का आयोजन जो है वो कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पे किया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आज का पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं कि कुरुक्षेत्र में बन रहे इस्कॉन के भव्य कृष्ण-अर्जुन मंदिर में चीन की बजाय अब किस देश से मार्बल के घोड़े मंगवाने का फैसला किया गया है? तो मार्बल के घोड़े जो है अब चीन की बजाय इंडोनेशिया से मंगवाने का फैसला किया गया है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। इस्कॉन यूथ फॉर्म के डायरेक्टर है जिनका नाम है गोविंद कृष्ण दास, उन्होंने ये घोषणा की है। वैसे चाइना से टोटल 4 घोड़े मंगवाए गए थे, ठीक है, जिनकी लंबाई 41 फीट और ऊंचाई 34 फीट है और एक घोड़े की तकरीबन तकरीबन लागत जो है वो 80 से 90 लाख रुपए है। लेकिन चाइना से तो अब नहीं मंगवाए जाएंगे, ये इंडोनेशिया से मंगवाए जाएंगे। और चाइना से ना मंगवाने का रीजन तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। आए दिन चाइना और भारत के जो रिश्ते हैं वो बद से बदतर ही होते नजर आ रहे हैं। ये जो एक टेम्पल बन रहा है, ये मंदिर 2022 में प्रॉपर बन के तैयार हो जाएगा और इस मंदिर की टोटल कॉस्ट जो है वो 200 करोड़ रुपए है। 165 फीट जो है ऊंचा इस मंदिर की हाइट भी है। तो इतनी बातें हमें याद रखनी ही। इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता है, ये बात भी आप अच्छे तरीके से याद रखिएगा। और इसमें 23,000 स्क्वायर फीट में मुख्य मंदिर का जो है वो ढांचा भी होने वाला है।
चलिए अगला क्वेश्चन जो हमें पढ़ते हैं, और इंडोनेशिया आप मैप में देखिएगा, यहाँ की राजधानी क्या है, जकार्ता है, करेंसी क्या है, इंडोनेशियाई रुपी है, ठीक है। और पॉपुलेशन की बात की जाए तो 26.77 करोड़ है। समुद्री रस्तों से श्रीलंका के बाद में सबसे पास लगने वाला जो देश है हमारे वो इंडोनेशिया ही है। और गरीब है, इतना ज्यादा अमीर नहीं है, इस वजह से जो पर्यटन है लाखों हजारों पर्यटन यहाँ पे घूमने जाते हैं। कुरुक्षेत्र का जिक्र हुआ, इसकी स्थापना 23 जनवरी 1973 को हुई है। क्षेत्रफल 1530 वर्ग किलोमीटर है और कुरुक्षेत्र में ब्रह्म सरोवर है, सन्निहित सरोवर है, भद्रकाली मंदिर है, ज्योतिसर सरोवर है, पिहोवा है, श्री स्थानेश्वर महादेव मंदिर है और पुंडरी भी यहाँ का जो है वो बहुत फेमस जो है प्रमुख तीर्थ स्थल में आता है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि हाल ही में हरियाणा के किस जिले में पहला सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट जो है वो तैयार किया जाएगा। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्लांट जो है वो हरियाणा के अंदर तैयार किया जाएगा, ये सोनीपत के अंदर तैयार किया जाएगा। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। और ऐसा प्लांट जो है वो हरियाणा के अंदर अभी तक नहीं है, ये हरियाणा का पहला ही प्लांट समझिएगा। सर इससे फायदा क्या होगा, तो देखिएगा फायदा इससे सोनीपत, गन्नौर, गोहाना, समालखा, राई, मुरथल, पानीपत, इन सभी का जो है तकरीबन तकरीबन साढ़े छह सौ टन कचरा जो है इससे बिजली बनाई जाएगी। कितनी बिजली बनाई जाएगी, 9 मेगावाट की बिजली जो है वो बनाई जाएगी। और ये 9 मेगावाट की बिजली से होगा क्या कि मुरथल और उसके आसपास के क्षेत्र के जितने गांव हैं उनमें से 20 गांवों को लगभग जो है वो 24 घंटे बिजली उपलब्ध हो सकेगी। ऐसे ऐसे हरियाणा में अब तक प्रस्तावित टोटल 5 प्लांट है, लेकिन ये जो प्लांट है ये हमारे हरियाणा का पहला प्लांट है, इतनी बात आपको याद रखनी है। वैसे इसके लिए टोटल बजट आप मुझसे पूछे तो कितना है, 176 करोड़ रुपए जो है इसके लिए बजट है। और हरियाणा सरकार और जेबीएम के बीच में समझौता हुआ था इसके लिए सितंबर 2017 के अंदर, ठीक है। और इसको पूरा होने का प्रोजेक्ट भी आपको बता दूं 2021 के अंदर जो है ये पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो है कंप्लीट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा है, उससे पहले सोनीपत की स्थापना कब हुई है, 22 दिसंबर 1972 को। क्षेत्रफल 2112 वर्ग किलोमीटर है। उपनामों में Atlas city of Haryana, education city of Haryana और गोल्डन सिटी ऑफ हरियाणा भी कहलाती है ये। चलिए अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों के लिए 11 हॉबी क्लबों का क्लब जो है उनका गठन किया गया है। तो 11 हॉबी के क्लब जो है वो गठन किए गए हैं कौन सी यूनिवर्सिटी के अंदर, चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय, ठीक है, चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय जिसको हम लोग सीबीएलयू भी कहते हैं, ठीक है, Chaudhary Bansilal university. C option जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। और इसके लिए क्या है कि उनको गूगल और रिसर्च के लिए फल और सब्जियों की वैरायटीज का जो है लोगों को पता लग सकेगा। और मतलब कैसे पता लगेगा लोग, क्योंकि हॉबी से लोग अगर काम करते हैं तो बहुत सारे लोगों की हॉबी होती है सब्जी और फल उगाने की, तो ऐसे ऐसे अलग अलग वेराइटीज का पता लगेगा, ठीक है। फिर वो अधिक से अधिक जो है बागवानी क्षेत्र में उनका सहयोग लिया जा सकता है। और इस किचन गार्डन के अंदर प्रतिदिन दो घंटे का समय लगता है इसको ठीक ठाक मैनेज करने के लिए, इसलिए इसके अंदर ग्यारह हॉबी क्लब जो है उनका गठन कर दिया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों में से एक क्वेश्चन है जो कि आपको याद जरूर रखना है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमें पढ़ना है कौन सा है भाई, और चौधरी बंसीलाल विश्वविद्यालय भिवानी में इसकी स्थापना कब हुई थी? दो हज़ार चौदह में हुई है। हरियाणा में अब किसके लिए आधार नंबर अनिवार्य किया जाएगा? बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा के अंदर अब इंसानों की तरह, पहले तो इंसानों तक सीमित है, लेकिन अब इंसानों की तरह पालतू पशुओं के भी आधार नंबर जो है होना जरूरी है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। सर इससे फायदा क्या होगा? पशु को अगर खरीदना होता है या पशु को जो है लेना होता है तब जो है इस आधार कार्ड का, आधार नंबर का जो है या आधार कार्ड का जरूरत पड़ेगी पशुओं के लिए। देश के किसी भी हिस्से में अगर कोई पशु को बेचना है तो भी जो है ये आधार नंबर है ये नहीं बदलेगा, जैसे हमारा नहीं बदलता है। और यह जो नंबर केवल पालतू पशुओं के लिए जारी होगा, मतलब गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, इनके लिए, बाकियों के लिए जैसे कुत्ता बिल्ली है उनके लिए अप्लाई जो है वो नहीं किया जा रहा है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो कौन सा है कि हाल ही में सीबीएसई ने पेपरलेस वर्क के लिए किस नाम से पोर्टल बनाया है? सीबीएसई ने जो अभी हाल ही में पेपरलेस वर्क के लिए ई हरकारा नाम का एक पोर्टल जो है वो बनाया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। ई हरकारा वेब पोर्टल बनाया गया है, ठीक है। एक सितंबर के बाद सीबीएसई स्कूल के अंदर कोई भी प्रकार का काम जो है वो ऑफलाइन ना होकर ऑनलाइन में धीरे धीरे कन्वर्ट किया जा रहा है। इसके लिए जितने भी सुझाव लेने हो, शिकायतें लेनी हो, ये सभी के सभी ई हरकारा वेबसाइट पोर्टल का जो है वो इस्तेमाल भी कर सकेंगे। और इससे सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा? देखो तीन सबसे बड़े बेनिफिट होंगे। सबसे पहला बेनिफिट है कि पहला ट्रांसपेरेंसी जो है वो बढ़ जाएगी, दूसरा कम्युनिकेशन में स्पीड आएगी, तीसरा स्कूल की एप्लीकेशन का भी स्टार्ट जो स्टेटस है वो भी पता लग जाएगा, वरना हमें पता नहीं लगता कि स्कूल का जो स्टेटस है वो क्या है, किस लेवल का वो पढ़ाई जो है वो बच्चों को करवा रहे हैं। हरियाणा में अब कृषि यंत्र किराए पर ले दे सकने के लिए सरकार ने किस नाम से एप्लीकेशन तैयार की है? तो सरकार ने एक एप्लीकेशन तैयार की है जिसका नाम है C H C farm. C H C farm, C option सही है इस क्वेश्चन का हमारा। और इसके तहत जो है कोई भी आपका मशीनरी उपकरण है वो मोबाइल ऐप से जो है उसे देखा जा सकता है और वो ऑनलाइन जो है इसका आवेदन भी कर सकता है, मंगवा भी सकता है। तो और ये application C S C farm machinery application जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे पड़ी भी है, ठीक है।
और अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या रहेगा भाई, अगला साल में ही पानीपत में हरियाली का दायरा कितने एकड़ कम हो गया है? तो 15 साल के अंदर ही पानीपत के अंदर हरियाली के दायरा जो है या एकड़ कितना कम हुआ है, 17,295 एकड़ जो है वो कम हो गया है। ये रिपोर्ट जो दी है वो दी है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने दी है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है। 2005 के अंदर जो है एनसीजेड 21,651 था, लेकिन 2020 तक आते आते 4356 एकड़ ही रह गया है ये। और 2012 में 16,000 प्लस जो है ये आंकड़ा था। अब आपको सबसे पहले समझना है कि एनसीजेड क्या होता है। इसका मतलब होता है कि वो संरक्षित एरिया जो प्राकृतिक रूप से महत्वपूर्ण हो, जिसका आर्थिक और सांस्कृतिक महत्व हो, ये जनरली हरियाली से जुड़ा हुआ जो है वो वर्ड है। और 1999 में सैटेलाइट इमेज के आधार पे जो है एनसीजेड का सर्वे किया गया था और उसी आधार पे जो है वो एक प्रकार की रिपोर्ट तैयार कर ली गई है। अभी हाल ही में किस यूनिवर्सिटी में नकल रहित परीक्षा कराने के लिए रियल टाइम मॉनिटरिंग सुनिश्चित की जाएगी? तो रियल टाइम मॉनिटरिंग सुनिश्चित की जाएगी एमडीयू के अंदर। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। आप सभी को पता है कि यूजी की जो परीक्षाएं हैं वो सितंबर के लगभग सेकंड वीक के अंदर स्टार्ट हो जाएंगी, ये पहले से ही कंफर्म कर दिया गया है। तो इसके लिए अगर कोई ऑनलाइन एग्जाम दे रहा है तो उसको कैसे रोका जा सकता है, इसके लिए रियल टाइम मॉनिटरिंग सुविधा जो है वो बनाई जाएगी। अगर कोई जो है उस टाइम पे ऑनलाइन एग्जाम के दौरान नकल करने की कोशिश करता है तो उसे वार्निंग दी जाएगी, और अगर दूसरी बार फिर भी नहीं मानता तो उससे जो है लॉगिन आईडी छीन ली जाएगी, दोबारा जो है वो लॉगिन नहीं कर सकता है उस कंप्यूटर के ऊपर। और एमडीयू जो है, एमडीयू की स्थापना कब हुई है? एमडीयू की स्थापना 1976 के अंदर हुई है। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय इसका पूरा नाम है। और वीसी कौन है यहाँ के? राजबीर सिंह जो है यहाँ के वीसी हैं। हाल ही में एचयू की तरफ से 425 लोगों के बीच कराए गए सर्वे के अनुसार कितने प्रतिशत लोग इम्यूनिटी बढ़ाने वाले प्रोडक्ट्स ले रहे हैं? इम्यूनिटी बढ़ाने वाले प्रोडक्ट्स जो है 90% लोग ले रहे हैं। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के इंदिरा चक्रवर्ती गृह विज्ञान महाविद्यालय की तरफ से 425 लोगों के बीच में जो है सर्वे किया गया, जिसमें 90% लोग जो हैं वो इम्यूनिटी बढ़ाने वाले प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल कर रहे हैं पहले से ही, जिसमें प्रोटीन वगैरह बहुत ज्यादा हो, के अलावा दूध है, घर का खाना है, ग्रीन टी है, अदरक की चाय है, फलों का जूस है, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स है जो आपके क्या कहते हैं स्वास्थ्य के अंदर इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करते हैं एक प्रकार से। इम्यूनिटी क्यों बढ़ा रहे हैं? क्योंकि लोगों को पहले से ही खतरा है कि कोविड नाइन्टीन अगर होता है तो आपकी कम इम्यूनिटी के कारण ही होता है। ये अगर पहले से इतने प्रयास कर रहे होते तो कितना अच्छा होता, ठीक है। खैर एचयू की तरफ से हुआ है तो एचयू की स्थापना कब हुई थी? 2 फरवरी 1970 को। और वीसी का नाम क्या? डॉक्टर समर सिंह।
हाल ही में शिक्षा विभाग द्वारा करवाए गए सर्वे के अनुसार कितने परसेंटेज जो पेरेंट्स हैं वो चाहते हैं कि बच्चों को स्कूल भेजा जाए? तो 83% लोग चाहते हैं कि बच्चों को स्कूल भेजा जाए। 1 अक्टूबर से लगभग सारे स्कूल और कॉलेज खोलने की तैयारी की जा रही है, जिसके अंदर टेंथ और ट्वेल्थ की एग्जाम जो है वो लिए जाएं और तैयारी स्टार्ट कर दी जाए अभी से ही, ठीक है। और मैं बात करता हूं यहाँ पे जो पूरा सर्वे हुआ है इसके अंदर मैं आपको बताऊं पूरे सर्वे के अंदर तो ये पूरी लिस्ट है। गुरुग्राम जो है सितंबर में अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए तिरसठ प्लस जो है टीचर्स थे उन्होंने सहमति जारी की थी। उनमें हरियाणा में पहली बार जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन है, 22 मई 2018, 19 या 22 अप्रैल 2019 या 22 मई 2019। विस्तार से लिखिएगा इस क्वेश्चन के बारे में और इस आर्ट एंड कल्चर के बारे में, दिवस और उत्सव के बारे में भी। बस इसी के साथ मैं अलविदा लेता हूं, धन्यवाद।